हेलो दोस्तों, क्या हालचाल, कैसे हैं हम सभी लोग। स्वागत है आपका RAFT की एक और नई मजेदार GAMEPLAY वीडियो में। पिछली वीडियो में हमने यहाँ पर एक एनिमल लाया था जिसका नाम हमने लोमू रखा है। यस, ये है हमारे RAFT का पहला एनिमल। इसको हमने एक बड़े से आइलैंड से उठा के लाया है और उसके बाद हमने यहाँ पर रिसीवर भी बना लिया था, तो यहाँ पर हमें सिग्नल दिख जाता है। अभी देखोगे तो हमें ग्यारह सौ अड़तालीस मीटर जाना है राइट साइड को, इस साइड को हमें जाना है और उस लोकेशन से हमारे RAFT की स्टोरी भी आगे बढ़ती है। तो आज की वीडियो में तो काफी ज्यादा मजा आने वाला है। बाकी इस वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक भी कर देना। अब चलते हैं फटाफट से वीडियो की तरफ। अभी गाइस मैंने यहाँ पर थोड़ी बहुत चीजें सही कर रहा था, जैसे कि यहाँ पर स्टोरेज वगैरह रखे हुए थे तो उन सबको मैंने हटा के देखो अंदर साइड को रख दिया है। ये पूरा स्टोरेज हो गया। इस साइड को मैंने पूरा पूरा स्टोरेज लगा दिया, देखो कितना सही लग रहा है देखने में। बाकी यहाँ पर भी दो स्टोरेज लगा दिया है जिसमें कि मैं खाना वगैरह रखता हूँ, तो इससे हमारे खाने की जितनी भी चीजें हैं ना वो एक ही जगह रहेगी। और अभी मैंने एंकर डाला हुआ था, सबसे पहले तो इस एंकर को हटाते हैं और उसके बाद RAFT को लेके चलते हैं उस लोकेशन पे जहां पर हमें जाना है। तो अभी हमें देखो जाना है इस साइड को। फटाफट से यहाँ से सेल को गिराते हैं और सेल का डायरेक्शन करते हैं इस साइड को, क्योंकि हमें इस साइड को जाना है। अब सही जा रहे हैं, इधर साइड को जाना है हमें। बस थोड़ा सा मुझे लग रहा है इसको और राइट कर देना चाहिए ऐसे। अरे रुक जा नल्ली भाई, आते आते भाई क्यों? ओ मर गई मर गई मर गई, रुको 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 रुको, वेट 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 वेट। एक शार्क और मार दिया भाई, खाने का काम हो गया। यहाँ से अब अपने को शार्क मीट काफ़ी ज़्यादा मिल गया, काफ़ी ज़्यादा तो नहीं, लगभग चार मिलता है एक शार्क से। तो अभी अपना खाने का जुगाड़ हो जाएगा। फटाफट से इसको रख देता हूँ यहाँ पर पकने के लिए, ये हमारे खाने के काम आ जाएगा। इसको रख देते हैं यहाँ पर, बाकी का बचा हुआ इसमें रख देते हैं। और अभी मेरे पास खाना तो ठीक ठाक है, खाने का तो कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा खा भी लेता हूँ क्योंकि अभी भूख भी लगा हुआ है। एक चीज़ तो मैं भूल गया, इसको ऑन नहीं रखना भाई, इसको बंद रखना है, नहीं तो बैटरी बहुत ज़्यादा जल्दी खत्म हो जाती है और हमें बार बार बैटरी बनानी पड़ जाएगी। यहाँ पर भी ग्रास है ना, ग्रास तो अच्छा खासा है, इसमें ग्रास नहीं है, इसमें पानी दे देता हूँ, ग्रास आ जाएगा। भाई मस्त खा पी के एंजॉय कर, कोई दिक्कत नहीं, समझा, मैं हूँ। अब फटाफट से यहाँ से एंकर उठाते हैं और यहाँ पर मुझे वेल का ना साउंड आया कहीं पर, ये ये रही ये रही, ये देखो। आ, उसको देखने के चक्कर में हमारी RAFT चली जाएगी और शार्क आके हम पे अटैक करेगी। वैसे अभी अभी मारा शार्क को तो इतनी जल्दी तो नहीं आएगी। और इधर को उसने तोड़ रखा है तो इसको भी मैं सही कर देता हूँ। भाई मैं इधर बनाने में लगा रहता हूँ और वो तोड़ने में, भाई क्या बताए यार, दुख है। अभी मैं इसके साइड साइड में मेटल कर भी नहीं सकता क्योंकि अभी मुझे ना पता नहीं है कि कैसे कैसे मैं अपने RAFT को बनाने वाला हूँ, तो इस वजह से मैं इन सबको अभी मेटल का नहीं करूँगा। जब अपने RAFT का पूरा लेआउट बन जाएगा ना तब साइड साइड के एरिया को मेटल का कर देंगे, फिर इजी हो जाएगा। और अभी एक चीज़ और गड़बड़ कर रखा है मैंने, ये मुझे यहाँ से तोड़ना है, ये भी तोड़ना है। यहाँ पर देखो खाली रखना है, इसको पहले यहाँ से हटाओ, ये आजा जेब में, और ये भी तोड़ दो, ये भी तोड़ दो। ये देखो बालकनी टाइप का था और मैंने गलती से ना यहाँ पर गेट लगा दिया, ये नहीं करना था। उस टाइम मैंने ध्यान नहीं दिया, बाद में मुझे ये ध्यान आया कि भाई ऐसे नहीं करना था इसको। क्या भर गया भाई? ओके थोड़ा सामान मुझे खाली करना पड़ेगा। ये रख दो यहाँ पर, ये रख दो, ये रख दो, ये रख दो। और यहाँ पर एक स्टोरेज है, इस स्टोरेज को मैं काम करता हूँ यहाँ पर लगा देता हूँ और इसमें ये रख देता हूँ, ठीक है। और इधर से इन दोनों को उठाओ, ये यहाँ से और ये यहाँ से, इनको लगाता हूँ यहाँ पर, एक यहाँ पर। आ, वेट मुझे ना पूरा उठाना पड़ेगा। ओके नाइस, अब ये यहाँ पर लग गया। और एक चीज़ और कर देता हूँ, इसके साइड में मैं ना थोड़ा सा फेंस लगा देता हूँ, इससे और भी ज़्यादा ये अच्छा लगने लग जाएगा। यहाँ पर फेंस और ये पूरा यहाँ तक फेंस कर देते हैं। ये देखो ये कितना ज़्यादा अब सही लगने लग गया। और अभी यहाँ पर गेट बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये खुला खुला रहेगा, बढ़िया लगेगा। ओके नाइस, अब देखो ये सही लग रहा है। यहाँ पर एक गेट लग रखा है ना, इसको भी तोड़ो, यहाँ से इस गेट को तोड़ो और ये गेट लगेगा इस वाले जगह पर। गेट को लगाते हैं यहाँ पर। अरे क्या हो गया मुझे, ठीक है पानी पीना है मुझे भाई, पानी पी लेते हैं फटाफट से। और इसमें पानी भर भी देते हैं, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। एक बॉटल में ना मस्त पेट भर जाता है भाई इसका। इसमें पूरा पानी डाल दो, यहाँ से पूरा पानी ले लो। अब इसके बाद यहाँ पर लगा देते हैं वॉल, यहाँ पर वॉल लगा देते हैं, यहाँ पर भी वॉल लगा देते हैं। अब सही लग रहा है। इस वॉल को तोड़ के अगर मैं यहाँ पर विंडो वाली वॉल लगाऊँ तो I think वो ज़्यादा बेटर लगेगा। ये वाली वॉल यहाँ पर ऐसे, अब ये ज़्यादा सही लग रहा है। अभी एक बार को चेक करूँ कि हम कितनी दूर हैं लोकेशन से जहाँ पर हमें जाना है। 800 मीटर अभी दूर है और अब हमें ना बिल्कुल इस साइड में जाना है, इधर साइड में। अभी काफ़ी दूर है तो हमें टाइम लगने वाला है। तब तक मैं सामान वगैरह इकट्ठे करते रहता हूँ, क्योंकि भाई सामान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है अपने को, तो ये सब मैं इकट्ठे करते रहता हूँ और स्टोर करते रहता हूँ। जितना स्टोर करेंगे उतना हमारे लिए आसान रहेगा। यहाँ पर चलते हैं, फटाफट से रख देते हैं। जैसे लीफ इसमें रख देते हैं, इसमें लीफ भरा हुआ है, इसमें प्लैंक है। प्लैंक के लिए एक और डब्बा रखना चाहिए मुझे वैसे। इसमें प्लास्टिक है ना, इसमें प्लैंक भी रख देता हूँ। जब तक फ्री है हम तब तक मेटल और कॉपर और ये सब स्मेल्ट करते रहते हैं। इससे हमारे स्मेल्टिंग का काम भी होता रहेगा, क्योंकि जब ज़रूरत पड़ेगी हमें फिर हम स्मेल्ट करने बैठेंगे तो हमें बहुत टाइम लग जाएगा और हमारा काम भी लेट होगा। तो इससे अच्छा कि मैं अभी से स्मेल्टिंग का काम करते रहूँ। अगर एक और सेल बना दूंगा तो हम और स्पीड से जाएंगे ना, शायद से ऐसा होता है। तो एक और सेल बनाता हूँ मैं। कहाँ गया नेल, कहाँ गया नेल, नहीं चाहिए, स्क्रैप कहाँ गया, ये रहा ना, एक सेल और बन गया। अभी एक सेल मैंने लगा रखा है, फटाफट से एक और सेल यहाँ पर लगाते हैं, देखते हैं स्पीड से जाते हैं या सेम स्पीड रहता है। इसको मैं लगाता हूँ इस वाले जगह पर, नीचे हो जाओ।
डन। अब दोनों एक ही साइड को है। अब देखते हैं हम कितनी स्पीड से जाते हैं। ओके सेम स्पीड से जा रहे हैं। नहीं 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 नहीं, सेम स्पीड तो नहीं है, एक बार को चेक करो तो। आ, अभी ये जितनी स्पीड से बढ़ रहा है आई थिंक सेम स्पीड है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो कोई बात नहीं, दो लगा दिया। अभी नाइट हो चुका है तो फटाफट से सो जाते हैं, सुबह को मिलते हैं। ओके तो सुबह हो गई है और ये देखो भाई इसके पेट में चूहे कूद रहे हैं। तो पहले इसको खाना खिलाओ। वाटर वाला बार तो बिल्कुल ही फुल है भाई, और ये अटैक करने आ रहा है। लग ही रहा था मुझे कि ये अटैक करने आ रहा है। दो फटका पड़ा, भग लिया। इसको कर देते हैं रिपेयर। यहाँ पर स्मेल्ट हो चुका है तो फटाफट से फिर से रख देता हूँ स्मेल्टिंग के लिए। और जितनी चीज़ें भी स्मेल्ट कर रहा हूँ उन सबको मैं यहाँ पर स्टोर कर देता हूँ। ये सारी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी। भाई मैं खड़े खड़े ना बहुत ज़्यादा थक गया। अपने लिए ना चेयर वगैरह बनाते हैं। यहाँ से लो या लीफ, और यहाँ पर हम बनाते हैं अपने लिए एक सोफ़ा। यस सोफ़ा बनाएंगे। और ये एक चेयर भी है, चेयर भी बना लो और एक टेबल भी बना लो। ये अब मस्त हो गया। अब चलते हैं ऊपर, इसको लगाते हैं। भाई थोड़ा आराम करने के लिए भी रहना चाहिए। इसको मैं लगाता हूँ यहाँ पर, चेयर लगाता हूँ यहाँ पर, ऐसे यहाँ पर चेयर लगाता हूँ। और टेबल कहाँ गया? ये रहा टेबल। टेबल को लगाते हैं यहाँ पर। जे बात, यहाँ पर अब हम बैठ भी सकते हैं भाई। सोफा पर बैठना है तो सोफा पर बैठ के मस्त एंजॉय कर सकते हैं। ये देखो भाई बिल्कुल चिल। बट एंजॉय के साथ साथ मैं ये क्यों करता हूँ, ये बैटरी खत्म होने वाला है। अरे उठ जा, ओ उठ, अरे उठ भाई, कैसे उठते हैं, उठ जा भाई। मैं ये ऑन करके छोड़ क्यों दे रहा हूँ, पूरा पूरा बैटरी खत्म हो गया। ओ हम पास आ चुके हैं, 300 मीटर और रह गया, 400। कुछ दिख रहा है क्या? वैसे दिखना तो चाहिए इतनी दूर से, अभी तक दिख नहीं रहा है। तब तक मैं एक काम करता हूँ, सामान इकट्ठा कर लेता हूँ। यहाँ पर काफ़ी सारा सामान आके फंस चुका है नेट में। नेट लगाने से हमें काफ़ी ज़्यादा सामान मिलते जा रहा है। मैं उन सबको स्टोर भी करता जाता हूँ। यहाँ पर लीफ रख दो। एक बार को चेक करते हैं अभी हम कितनी दूर हैं। अभी हम दो सौ, दो सौ सतहत्तर, तो मतलब हमें यहाँ से दिखना चाहिए। अभी कुछ तो दिख नहीं रहा। ओ दिख रहा है, दिख रहा है गाइस, ये देखो यहाँ से कुछ तो दिख रहा है। बहुत दुधला दुधला सा दिख रहा है लेकिन दिख रहा है। और एक स्पीयर बना लेता हूँ मैं, क्योंकि मेरा स्पीयर ना अब टूटने ही वाला है। शार्क अटैक करेगी, पता चला फिर स्पीयर टूट गया। तो ये हो गया एक स्पीयर, इसको रख लेते हैं अभी के लिए यहाँ पर, क्योंकि ये वाला अभी टूटा नहीं है। अभी दो बार तो इससे शार्क को मार ही दूंगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। चप्पू कहाँ गया भाई? चप्पू चला के जल्दी से जाता हूँ ना, इतना वेट कौन करेगा। अरे यार मैं इस शार्क को तो भग भग जा यहाँ से। इधर ही कहीं चप्पू मैंने रखा है, ये रहा ना। चलो चप्पू मारो। ये गाइस ये रेडियो टावर है बिल्कुल समुंदर में भाई, बीच समुंदर में बनाया इन्होंने। और इसके ऊपर एक विंड टरबाइन भी लगा हुआ है जो कि चल रहा है। एक तो बंद पड़ा हुआ है, एक चल रहा है। मुझे इसके बिल्कुल पास जाना है। यहाँ पर हो गया, हो गया।
फटाफट से यहाँ से एंकर डालते हैं, डनसिन, और ऊपर चलते हैं, इसको उठा देते हैं, ये उठा दो, ये उठा दो। पहले तो मैं नीचे जाके चेक करूँ या पहले ऊपर चलूँ? एक बार को नीचे चल के देखते हैं, क्योंकि नीचे भी यहाँ पर एरिया होता है जहाँ पर कि हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। फटाफट से नीचे कूदते हैं। बस ये दिक्कत है ना, यहाँ पर सांस लेने में दिक्कत होने वाली है, क्योंकि नीचे साइड को आने के बाद बहुत जल्दी से हमें यहाँ से सामान वगैरह इकट्ठा करना है और चुपचाप से कल्टी मारना है। अभी यहाँ पर कुछ दिख नहीं रहा है, यहाँ पर स्क्रैप वगैरह दिख गए, फटाफट से स्क्रैप उठाते हैं। अब फटाफट से यहाँ से चटकना होगा भाई, जितना भी सारा सामान था उतना पूरा पूरा उठा लिया। अब चलते हैं ऊपर, नहीं तो सांस के बगैर मर जाऊंगा भाई। ये क्या हो गया, ये शार्क ने अटैक कर दिया मेरे ऊपर। एक लोकेशन इधर साइड को भी दिख रहा है, ये पेटी भाई।
December we stopped for the night.
okay, तो यहाँ एक नोट मिला है हमें जिसमें कि अब ये लोग अपनी कहानी बताएंगे, ठीक है, सुनते रहो भाई।
Owl climbed the tower. Radio stewards Should be two weeks before we reach Celine, but the team's not responding.
इधर को कुछ सामान वगैरह है नहीं, और इसके ऊपर सांस ले सकता हूँ क्या? ओ नाइस, यहाँ पर मैं सांस ले सकता हूँ। ये फोन है भाई, किसी को फोन नहीं कर सकता मैं।
Facilities are underwater, so
वैसे नीचे साइड को अब कुछ रह नहीं गया, जितना भी था सब मैंने चेक कर लिया। यहाँ पर कुछ नहीं है। एक नोट मिला हमें और एक क्रेट बच गया भाई। एक यहाँ पर टेलीफोन है जो कि यूज में नहीं आता, बंद पड़ा हुआ है। पानी के अंदर कैसे काम में आएगा भाई? <laughs> ये देखो शार्क किसको मारे जा रही है। अब मैं फटाफट से यहाँ से भगता हूँ, नहीं तो मेरे ऊपर पक्का अटैक करेगी। बच गया, फिर बच गया, नल्ली शार्क भाई, मार ही नहीं पाई। ओ फिर से बच गया, छी। अब चलते हैं ऊपर साइड को, फटाफट से यहाँ पर भी एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ पर बी वन लिखा हुआ है, ठीक है। बी वन में क्या है भाई? यहाँ पर भी एक टेलीफोन लगा हुआ है। हेलो, कोई नहीं है भाई। एक नोट यहाँ पर मिला हुआ है।
January.
चलो ये है बी टू। बी टू में कुछ मिलेगा हमें? नहीं, बी टू तो बिल्कुल खाली है। एक बी थ्री का सेक्शन है यहाँ पर, बी थ्री भी बिल्कुल खाली है। यहाँ पर थोड़ा सा सामान है, प्लास्टिक वगैरह मैं क्या इकट्ठा करूँ यहाँ से? प्लास्टिक तो वैसे भी मिल जाता है, बट कोई नहीं मिल रहा है तो ले लेते हैं। I got you Bruce. By the way Bruce जो है ये शार्क का नाम है जो हम पे अटैक करती रहती है। अब मुझे लगता है कि नीचे साइड को तो मैंने पूरा एक्सप्लोर कर लिया और इधर को थोड़ा सा और सामान मिल गया, चलो ये भी ले लेते हैं। अभी यहाँ से मुझे लगता है ऊपर जाना पड़ेगा क्योंकि नीचे साइड को तो मैंने पूरा एक्सप्लोर कर लिया। यहाँ से चलते हैं ऊपर और ये है सी थ्री का सेक्शन। यहाँ पर एक क्रेट पड़ा हुआ है और उसके बाद यहाँ से कहाँ जाना है? ओके, यहाँ से अब कहीं नहीं जाना। वेट, कहीं तो जाना होगा। नीचे आ गया मैं, अब इधर साइड को जाना है। ओके ओके, समझा समझा। अब अपने को इधर से या तो यहाँ से जाना है मे बी। ओ यस, यहीं से जाना है। यहाँ से चलते हैं ऊपर। रात भी होने वाला है, फटाफट से मुझे एक्सप्लोर करना पड़ेगा। ये क्या है भाई, बाथरूम टाइप का कुछ बन रखा है, इसमें गेट भी नहीं है। सी वन, इधर वो क्या है? ये क्या ब्लू प्रिंट मिला अपने को। ओके, हेडलाइट का ब्लू प्रिंट मिल गया है। अब हम यहाँ पर हेडलाइट बना सकते हैं। चलो नाइस, ये अच्छी चीज मिली। और ये क्या, एक नोट और मिल गया अपने को।
Owl's radio notes.
और यहाँ पर अब अंधेरा होने वाला है, फटाफट से अंधेरा होने से पहले मैं यहाँ पर एक्सप्लोर कर लेता हूँ।
See, Balboa Island. 9th of January.
या तो मैं एक काम करता हूँ, RAFT पे चलता हूँ, चुपचाप से सो जाता हूँ, क्योंकि रात के टाइम एक्सप्लोर करने में मज़ा नहीं आएगा।
The crew won't accept fat. 2nd of February.
तो सुबह को आएंगे फिर एक्सप्लोर करेंगे। यहाँ से सीधा यहाँ पर जंप मारो। अरे यार नहीं किया, अरे यार ये उठते उठते शार्क ने अटैक कर दिया और मुझे अभी भूख लगा हुआ है, तो मेरे हिसाब से ये तो तोड़ ही देगी। ओ चलो ये बच गया भाई। इसको यहाँ पर लगाते हैं, खाना पहले इसको खिलाओ। चलो खाना खा लिया, बिल्कुल मैं रेडी हो चुका हूँ यहाँ पर जाने के लिए। अब फटाफट से चलते हैं। वैसे इधर साइड को मुझे एक्सप्लोर करना था, यहाँ से चलते हैं ऊपर। अरे चढ़ जा, हाँ यहाँ से ऊपर। इधर को मैंने सब देख लिया था ना, इस रूम में एक्सप्लोर करना था ना, यहाँ पर कुछ नहीं है। नोट्स वगैरह जितने थे सब मैंने कलेक्ट कर लिया। एक यहाँ पर स्टेयर बना हुआ है, इसके ऊपर चलते हैं। यहाँ पर क्या है, नीचे जाने का रास्ता, ओके। ओ यहाँ पर हम बाहर साइड को आ गए। अब हमें इसके ऊपर जाना है और इसके ऊपर देखो हम यहाँ से जा सकते हैं भाई, पार्कोर करना पड़ेगा अपने को, इस पतली डंडी से चल के जाना पड़ेगा। यहाँ से जाके सीधा जंप, ये एक बार में आ गया भाई, देखा प्रो में। यहाँ से अब सीधा जंप मारेंगे यहाँ पर और आ गए हम। यहाँ पर हमें स्क्रैप मिला, एक नोट और मिल गया। और इधर को कुछ सामान है नहीं, इधर को और कुछ सामान है नहीं। अब इसके ऊपर चलते हैं यहाँ से। ये कैसे कैसे रूम्स हैं, इसमें तो कुछ है ही नहीं भाई, गेट भी नहीं बने हुए हैं। बिना गेट के इसका यूज क्या हो गया मुझे समझ नहीं आ रहा। यहाँ से चलते हैं इधर, ये थोड़ा सा हार्ड होने वाला भाई, हमें यहाँ से ऐसे सीधे जाके जंप मारना है। ओह बचा भाई, अभी नीचे गिर गया होता, थोड़ा सा बच गया मैं। और अब आ गए हम यहाँ टॉप पर। यहाँ से अपनी RAFT देखो क्या सही लग रही है भाई। अभी RAFT का लेआउट थोड़ा और अच्छा करेंगे ना, मस्त लगेगा RAFT देखने में। ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं भाई, बीच समुद्र में ये कैसे सरवाइव कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ से चलते हैं अंदर साइड को। ओ यहाँ पर हमें ताला मिला और यहाँ पर क्या पड़ा हुआ है, एक यहाँ पर ब्लूप्रिंट है रिसाइकलर का, तो हम यहाँ से अब रिसाइकलर बना सकते हैं।
Long story. Really, really long story.
उसके बाद इधर को कुछ नहीं है ना, तू चुप हो जा, ठीक है।
Startup ended up as a bird.
एक क्रेट ले लिया यहाँ पर और यहाँ पर हमें मिलेगा एक नोट।
Only because the world Awesome. Let's head out.
तो अब ये जो रेडियो टावर है ना, ये पूरा हमने एक्सप्लोर कर लिया। ये था रेडियो टावर जिसे कि हमने एक्सप्लोर किया और इसी के साथ हमें नेक्स्ट लोकेशन का कोड भी मिल चुका है जो कि है 7129 और इस आइलैंड का नाम है वसांगटन, वसांगटन जो भी है भाई, ऐसा ही कुछ नाम है। अब फटाफट से चलते हैं RAFT पे, जो भी ब्लूप्रिंट मिले हैं ना वो सब चीजें भी बना लेते हैं। सबसे पहले तो अब अपने RAFT को लेके चलते हैं, यहाँ से एंकर उठाते हैं। बाय बाय रेडियो टावर, फिर कभी नहीं मिलेंगे, हो गया ये। और ये देखो शार्क की हरकतें, शार्क कभी नहीं सुधरने वाली भाई। यहाँ पर मुझे क्या क्या चीज़ें मिला था ब्लूप्रिंट में, रिसाइकलर का ब्लूप्रिंट मिला है मुझे, और दूसरा क्या मिला है, और दूसरा ये ब्लूप्रिंट है हेडलाइट। ओके, हेडलाइट का ब्लूप्रिंट और उसके बाद रिसाइकलर का।
ये दो चीज़ें मिली है ना, इन दो चीज़ों को बनाएंगे। पहले तो इसको मैं फेंक देता हूँ, इसका कोई ज़रूरत नहीं है। रिसाइकलर बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, यहाँ से लर्न करना पड़ेगा क्या? ओके, यहाँ से लर्न करना पड़ेगा ना। ओके, तो अब हम रिसाइकलर बना सकते हैं। और हेडलाइट बनाने के लिए क्या चीज़ें चाहिए? हेडलाइट बनाने के लिए बैटरी पे रिसर्च करना पड़ेगा। चलो फटाफट से एक बैटरी बनाता हूँ। प्लास्टिक चाहिए, प्लास्टिक है यहाँ पर, ये लो, ये आ गया बैटरी। इस पे चलते हैं, फटाफट से रिसर्च करते हैं। इसको रखो यहाँ पर, ये आ गया। और अब हम यहाँ पर हेडलाइट बना सकते हैं। तो दो नई चीज़ें बनाना हम सीख चुके हैं। हेडलाइट बनाने के लिए हमें बैटरी की ज़रूरत पड़ती है और रोप की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ से लेते हैं, ये रोप बनाते हैं और ये हो गया एक हेडलाइट। अभी तो हेडलाइट की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अभी के लिए मैं इसको यहीं पर रख देता हूँ। दूसरी चीज़ थी रिसाइकलर। रिसाइकलर के लिए क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है? इसके लिए हमें सर्किट बोर्ड चाहिए और सर्किट बोर्ड बनाने के लिए हमें चाहिए कॉपर इंगट। कॉपर इंगट है यहाँ पर, सर्किट बोर्ड बनाते हैं फटाफट से। थोड़े से और प्लास्टिक चाहिए, ये रहे प्लास्टिक। वाइन को ख़त्म, वाइन को यहाँ पर है। ओके, तीन सर्किट बोर्ड अभी के लिए बन गए। तो अभी यहाँ पर मैं कितने रिसाइकलर बना सकता हूँ? वन टू, मेटल इंगट रहेगा तो एक और बना सकता हूँ। ये है ना मेटल इंगट, अच्छा एक और मेटल इंगट चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा कम पड़ गया, लेकिन दो रिसाइकलर बन चुका है। तो इन दोनों रिसाइकलर को एक काम करता हूँ, यहाँ पर रखता हूँ, एक को यहाँ, दूसरे को यहाँ पर। और इसके लिए मुझे अभी बैटरी भी तो चाहिए, ये तो मैं भूल ही रहा हूँ। इसके लिए कॉपर इंगट चाहिए। अभी के लिए और भी कॉपर स्मेल्ट कर लेता हूँ। और अब मुझे ना एक आइलैंड चाहिए भाई, जहाँ से कि मैं और भी ज़्यादा सामान इकट्ठा कर पाऊँ। अभी आगे तो कुछ भी नहीं दिख रहा, तो एक बैटरी यहाँ से बना लेते हैं। थोड़े से प्लास्टिक और चाहिए, एक और बैटरी बना लेते हैं। दो बैटरी बन चुकी है, इसको रखो यहाँ पर, इसको रखो, कहाँ गया बैटरी एक, ये रहा, इसको रखो यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर दो रिसाइकलर बन चुके हैं, बट मैंने इसको उल्टा लगा दिया भाई, क्या गधा हूँ मैं यार। <laughs> जी, इसको मुझे सीधा लगाना चाहिए ना, ये ऐसे लगेगा भाई इस साइड को। एक यहाँ पर लगाता हूँ अभी और एक यहाँ पर लगाता हूँ, ठीक है। एक बैटरी डालो इसमें, एक बैटरी डालो इसमें, हम्म तो गाइस इसमें हम कुछ भी डाल सकते हैं। वेट, उससे पहले मुझे भूख लग रहा है और खाने के लिए कुछ भी नहीं है, ये पका लेते हैं और कोकोनट अभी के लिए खा लेते हैं। देखो इसमें मैं लीफ डाल सकता हूँ, लीफ से भी हमारा काम हो जाएगा। जो भी हमारे पास एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, जैसे कि अभी हमारे पास प्लास्टिक एक्स्ट्रा लग रहा है मुझे और लीफ एक्स्ट्रा लग रहा है मुझे, वैसे एक्स्ट्रा तो है नहीं, अभी काफ़ी ज़्यादा काम पड़ने वाला है, बट फिर भी अगर एक्स्ट्रा है तो हम उन सारी चीज़ों को यहाँ पर डाल सकते हैं। इससे हमें वो क्यूब मिलता है, क्या बोलते हैं उसको, मैं उसका नाम तो भूल गया, जो भी मिलता है उससे, और उससे हम शॉपिंग कर सकते हैं। वो जो आइलैंड पे शॉप होती है ना, वहाँ पर जाके इससे शॉपिंग कर सकते हैं। तो अभी के लिए इसको ऑन कर देता हूँ, एक दो बनता रहे। ओके फाइनली भाई एक आइलैंड तो मिला। चलते हैं इस आइलैंड के पास और यहाँ से सामान इकट्ठा करेंगे। भाई बहुत तेज़ी से भूख लग चुका है और अभी मुझे लग रहा है ये पक्का भी नहीं है। अरे इसमें तो प्लैंक ही ख़त्म हो गया था भाई, कुछ खाने को दे दो, कुछ तो होगा। मैंगो खा लेता हूँ। अरे मैं इस आइलैंड से दूर चला जाऊँगा, पहले तो एंकर डाल देता हूँ। चलो चलते हैं, पहले इस आइलैंड पे देखते हैं क्या क्या सामान मिल जाता है हमें। यहाँ से ये ट्री वगैरह तोड़ लेता हूँ, इससे प्लैंक, कोकोनट, पाम लीफ ये सारी चीज़ें मिल जा रही है। ये फ्लावर वगैरह भी उठा लेता हूँ, इसका काम हमें आगे पड़ता है, बट अभी के लिए ना इसको उठा ही लेते हैं। और पूरा इन्वेंट्री भर चुका है, पहले तो इन्वेंट्री खाली करके आता हूँ। फ्लावर वगैरह इसमें रख देता हूँ, सीड वगैरह जितने भी मिल रहे हैं वो सब इसमें रख देता हूँ। चलो इस आइलैंड पे जितना भी सामान था वो सब तो मैंने इकट्ठा कर लिया। यहाँ पर पाइनएप्पल कैसे बचा रह गया, बस एक ही था। ठीक है, ये सब तो इकट्ठा कर लिया। अब चलते हैं समुंदर में। यहाँ से काफ़ी सारा सामान मुझे इकट्ठा करना है, क्योंकि अभी मुझे ना हर चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। जैसे स्क्रैप हो गया, क्ले हो गया, सैंड, इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो इन सबको फटाफट से यहाँ से इकट्ठे करते हैं, उसके बाद फिर RAFT को लेके आगे को चलेंगे। ओके तो गाइस यहाँ से जो भी इकट्ठा करना था सारा सामान मैंने इकट्ठा कर लिया। एंकर को यहाँ से उठाते हैं। अभी गाइस हमारे RAFT पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बस एक चीज़ों की कमी है। अभी तक हम ना RAFT पे फार्मिंग नहीं कर रहे। तो चलते हैं, थोड़ा सा क्रॉप प्लॉट बनाते हैं। इसके लिए मुझे क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, इसके लिए रोप, नेल, बोल्ट चाहिए। ओके रोप चाहिए, नेल चाहिए। नेल तो यहाँ से मिल जाएगा, नेल हो गया। और रोप चाहिए तो रोप फटाफट से यहाँ से बना लेते हैं। चलो जितना रोप बन जाता है पूरा बना लेते हैं। ठीक है डन। और उसके बाद बोल्ट चाहिए तो बोल्ट हमें यहाँ से मिल जाएगा। एक दो तीन, तीन बोल्ट बन गए। ये लार्ज वाला क्रॉप प्लाट बनाता हूँ, दो, एक ही बन पाया। ओके प्लैंक खत्म हो गया, तो दो बनाते हैं लार्ज वाला क्रॉप प्लाट। और उसके बाद मीडियम क्रॉप प्लाट को बनाते हैं। कितने, वन टू थ्री फोर बनाए। चार के लिए हमें स्क्रैप चाहिए, चलो चार ये बना लेते हैं। और स्मॉल वाले को बना लेते हैं, one two three four, four इसको भी बना लेते हैं। इसके लिए थोड़े से रोप कम पड़ गए, किधर गए रोप, ये लो रोप, ये बनाओ। ठीक है चार ये हो गया, चार ये हो गया, दो ये हो गया। और इसके लिए सीड भी चाहिए ना, एक ही पाम सीड है। ओके पाम सीड एक ही है और वाटरमेलन सीड भी दो है सिर्फ, तो ये तो मुझे लाना पड़ेगा। रेड सीड है यहाँ पर और उसके बाद वाइट सीड है। ये तो गड़बड़ हो गया, चलो कोई बात नहीं, अभी के लिए ना ये यहाँ पर लगाओ एक, एक यहाँ पर लगाओ। इसमें मैं ये दो सीड डाल देता हूँ, तीन इसमें, एक इसमें, और इसमें और भी लग जाएगा। ठीक है ठीक है ठीक है, दो इसमें और लगा देते हैं। ठीक है डन। इसमें पानी देना होगा तो इसमें दे देते हैं वाटर। ठीक है हो गया। मीडियम वाले को मैं लगाता हूँ इधर साइड को, एक मीडियम वाला यहाँ पर, और मीडियम के लिए मेरे पास दो सिर्फ वाटरमेलन सीड है तो वही लगा देते हैं अभी के लिए। इसमें भी पानी दे देता हूँ, चलो डन। और लार्ज वाला लगाते हैं यहाँ पर, लार्ज वाला यहाँ पर लगाऊँ इस वाले जगह पर ऐसे, भाई ये क्या कर रहा हूँ मैं, कुछ भी कहीं पर भी लगा दे रहा हूँ। चलो कोई नहीं, लार्ज वाला एक लगा दिया, इसमें लगा देता हूँ एक पाम का सीड और इसको भी पानी दे देते हैं। डन। वेट वेट वेट, रुक जा रुक जा रुक जा, किधर है किधर? अरे भाई टूट गया, बच गया। चलो ओके, तो गाइस अब हम अपने RAFT पे फार्मिंग भी करने लग गए। काफ़ी टाइम से हम अपने RAFT पे हैं, फार्मिंग वगैरह नहीं कर रहे थे। अब हमारे RAFT पे फार्मिंग हो गया, हमारे RAFT पे एक एनिमल भी आ चुका है। बहुत सही तरीके से अभी तक हमारी जर्नी चल रही है। बाकी आगे आने वाली जर्नी और भी ज्यादा मजेदार होने वाली है। चलो आज की वीडियो के लिए तो बस इतना ही रहेगा। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।